नमस्कार शिक्षक साथियों NIOS के इस चर्चा सत्र में आप सभी का स्वागत है। मैं डॉक्टर ऋषभ कुमार मिश्र इस सत्र में आपसे बहुवर्गीय कक्षा में शिक्षण विषय पर चर्चा करने जा रहा हूँ। आशा है कि यह चर्चा आपके लिए लाभप्रद सिद्ध होगी। सर्वप्रथम हम इस बात पर चर्चा करते हैं कि बहुवर्गीय शिक्षण क्या होता है। आप जानते होंगे कि कुछ प्राथमिक विद्यालयों में एक अध्यापक को एक बार में दो या तीन कक्षाओं को एक साथ एक ही कक्ष में पढ़ाना होता है। ऐसी स्थिति को हम बहुकक्षा शिक्षण या बहुवर्गीय शिक्षण की संज्ञा देते हैं। हालाँकि विद्यार्थियों की अवस्था, विकास का स्तर, विद्यालयी अनुभव और परिपक्वता के आधार पर इसे शिक्षण की आदर्श स्थिति नहीं माना जाता है, लेकिन कई हमारी व्यवस्थागत, संरचनागत और समस्याएँ होती हैं जिस कारण हमें बहुवर्गीय शिक्षण करना पड़ता है। जैसे आपका विद्यालय किसी दूर दराज के क्षेत्र में स्थित है जहाँ की स्थानीय आबादी बहुत कम और बिखरी हुई है। ऐसी स्थिति में आपके विद्यालय में एक निर्धारित सीमा से कम संख्या में विद्यार्थी होते हैं और उसके अनुरूप शिक्षकों की संख्या तय होती है, जिस कारण बहुवर्गीय शिक्षा का स्वरूप जन्म लेता है। बहुवर्गीय कक्षा शिक्षण को यदि हम चुनौती मानते हैं तो हम तरह तरह की समस्याओं को इससे जोड़कर देखते हैं। जैसे सभी विद्यार्थियों की अधिगम आवश्यकताएँ संबोधित नहीं होती हैं, अध्यापक पर दबाव पड़ता है, निर्धारित लक्ष्य नहीं प्राप्त किए जा सकते हैं। लेकिन आप सावधानी पूर्वक विचार करेंगे तो बहुवर्गीय शिक्षण भी आपके लिए एक कक्षा शिक्षण जैसा ही आसान अवसर है। आपको आवश्यकता है तो बहुवर्गीय कक्षा शिक्षण के लिए कुछ सिद्धांतों और युक्तियों को अपनाने की। आइए विचार करते हैं किस तरीके से बहुवर्गीय शिक्षण को हम अपने आवश्यकता के अनुसार संसाधन बना सकते हैं। इसके लिए मैं चार पक्षों पर आपके साथ चर्चा करना चाहूँगा। पहला, समूह निर्माण। दूसरा, पाठ्यचर्या का अनुकूलन और क्रियाकलापों का संयोजन। तीसरा, सकारात्मक अनुशासन। और चौथा, शिक्षण अधिगम सामग्रियों का प्रयोग। पहला मैं लेता हूँ समूह का निर्माण। जब आप बहुवर्गीय शिक्षण कर रहे हो तो यह विचार करिए कि किन कक्षाओं को बहुवर्गीय शिक्षण में सम्मिलित करना है। यह सुझाव दिया जाता है कि क्रमागत या आसन्न कक्षाओं का समूहन बेहतर होता है, अर्थात आप उन कक्षाओं का संयोजन करें जो एक के बाद दूसरी होती हैं। कक्षा एक के साथ कक्षा दो का संयोजन करें, कक्षा तीन के साथ कक्षा चार का संयोजन करें। यह सुझाव इसलिए उपयुक्त है कि क्रमागत या आसन्न संयोजन की स्थिति में विद्यार्थियों के कठिनाई स्तर भी क्रमबद्ध हो जाते हैं और आपको उनके पूर्व ज्ञान से नए ज्ञान की ओर बढ़ने में सुविधा होती है।
कक्षा का समूहन करते समय आपको कुछ और बातों का ध्यान रखना चाहिए, जैसे मिश्रित दक्षता समूह बनाएँ, जिसमें एक निर्धारित स्तर के विद्यार्थियों में अलग अलग प्रकार की योग्यताएँ हों। कई बार समरूप दक्षता समूह बनाएँ और उन्हें स्वतंत्र निष्पादन का दायित्व सौंपें। कई बार आप कक्षा को ही समूह की इकाई मान सकते हैं और उसके अनुसार शिक्षण कर सकते हैं। पीयर ट्यूटरिंग को भी ध्यान में रखते हुए आप कक्षा में समूह का निर्माण कर सकते हैं। पीयर ट्यूटरिंग से आशय यह है कि जिस विद्यार्थी को आप मानते हैं, उसने कोई निर्धारित अधिगम योग्यता अर्जित कर ली है, उसके साथ एक ऐसे विद्यार्थी का समूह बनाए जिसने उस अधिगम योग्यता को अर्जित नहीं किया है। उसका अवलोकन करके साथ कार्य करते हुए भागीदारी से दूसरा विद्यार्थी भी उसे सीखता है। महत्वपूर्ण बात यह है कि कक्षा में बैठक व्यवस्था को भी आपको नियोजित करने की आवश्यकता होती है। आपकी कक्षा में एक से अधिक प्रकार की कक्षाएँ बैठ रही हैं, वह भी एक ही स्थान पर। कौन कहाँ बैठेगा, शिक्षक से किसकी अंतःक्रिया किस प्रकार होगी, कहाँ पर सहायक सामग्री रखी जाएगी, कहाँ पर अध्ययन कोना होगा, इन बातों को जब आप संज्ञान में देते हैं तो कक्षा का समूहीकरण बहुवर्गीय शिक्षण के अनुकूल हो जाता है। आइए अब दूसरे पक्ष पे चर्चा करते हैं, पाठ्यचर्या का अनुकूलन और क्रियाकलापों का संयोजन। इसके लिए कुछ महत्वपूर्ण सुझाव हैं। उदाहरण के लिए आप पूरी कक्षा को एक साथ पढ़ाएँ। जब आप पूरी कक्षा को एक साथ पढ़ाते हैं तो एक समान विषय वस्तु और विधि का प्रयोग करते हैं। एक कक्षा विशेष को आप पढ़ाएँ, शेष को स्वाध्याय कार्य सौंप दें। प्रत्येक कार्य दिवस में एक ऐसी अवधि जब निकालें तो ध्यान रखें कि आप एक कक्षा को अवश्य पढ़ा रहे हों। ऐसे समूह पर दूसरी कक्षाओं को स्वाध्याय कार्य या परियोजना कार्य सौंप दें। तीसरा, पूरी कक्षा को एक विषय पढ़ाएँ, लेकिन दक्षता और स्तर के अनुसार श्रेणीकरण कर दें। उदाहरण के लिए आप विद्यार्थियों को एक से नौ तक की गिनती दें और उन्हें कह दें कि जो विद्यार्थी प्राथमिक स्तर पे हैं, कक्षा एक में हैं, वे इनमें से दो अंकों की संख्या बनाएँ। जो विद्यार्थी कक्षा दो में हैं, वे दो अंकों की संख्या को बढ़ते हुए क्रम में लिखें। जो विद्यार्थी कक्षा तीन में हैं, वे तीन अंकों की संख्या बनाएँ। कई बार विद्यार्थियों को स्वतंत्र परियोजना कार्य दे दें, जैसे बड़े विद्यार्थियों को भित्ति पत्रिका के संपादन में संलग्न कर दें। इस तरह से आपको कक्षा विशेष को शिक्षण करने के लिए अतिरिक्त समय मिल जाएगा और दूसरी कक्षा भी सार्थक ढंग से संलग्न होगी, वह इधर उधर व्यवधान पैदा करने का कार्य नहीं करेंगे। आप अपनी कक्षा में पीयर ट्यूटोरिंग को भी उपयोग में ले आए। वयस्क विद्यार्थियों को कनिष्ठ विद्यार्थियों को पढ़ने के लिए आप कह सकते हैं। बहुवर्गीय शिक्षण के लिए दैनिक अनुभव और सामुदायिक गतिविधियाँ भी महत्वपूर्ण होती हैं। ये ध्यान रखें कि आप अपनी बहुवर्गीय कक्षा में स्थानीय त्यौहार, उत्सव और शिल्प कलाओं आदि का उपयोग करें। ये पाठ्य सहगामी क्रियाओं के रूप में नहीं होते हैं। इन्हें आप अपने मुख्य विषय क्षेत्र से संबंधित करने की कोशिश करें और इसके आधार पर बच्चों की सांस्कृतिक ज्ञान कोश का उपयोग करते हुए उनके शिक्षण के अवसर को तैयार करें।
अभी मैंने आपसे बात की कि विद्यार्थियों के लिए किस प्रकार से क्रियाकलाप का आयोजन किया जा सकता है। यह भी महत्वपूर्ण है कि बहुवर्गीय शिक्षण में प्रायः व्यवधान को उसकी सीमा बताया जाता है। कहा जाता है कि एक से अधिक प्रकार की योग्यता और कक्षा के विद्यार्थी होने के कारण कक्षा में व्यवधान पड़ता है। आप सकारात्मक अनुशासन की नीति अपनाकर इस सीमा को दूर कर सकते हैं। कक्षा में विद्यार्थियों से व्यक्तिगत संबंध बनाएँ, उन्हें एक कंफर्ट जोन प्रदान करें जहाँ वे आपके पास आने से, अपनी बात कहने से, अपने सवाल पूछने से न हिचकिचाएँ। कक्षा के विद्यार्थियों के सम्मुख कक्षा मानकों और नियमों की व्याख्या करें। इससे उन्हें यह ज्ञात होगा कि कक्षा में कब क्या कैसे करना है, अन्यथा आपकी कक्षा में व्यवधान तो पैदा होगा। एक स्थान पर एक से अधिक कक्षा बैठी हुई हैं, कौन कब क्या करेगा के संदर्भ में यदि सहमति है तो व्यवधान की संभावनाएँ कम होती हैं। अदरवाइज प्रत्येक व्यक्ति जब वह संलग्न नहीं है तो वह बाधा पैदा करने की कोशिश करता है। अनुशासन के लिए बैठक व्यवस्था और कक्षा सज्जा पर भी ध्यान दें। विद्यार्थियों को खुद नियम बनाने को कहें। ऐसा कहने से उनमें दायित्व बोध आएगा और आपके सम्मुख उनके ग्रुप डायनेमिक्स भी प्रकाश में आएँगे, उनकी अपेक्षाएँ भी प्रकाश में आएँगी। यह आवश्यक है आप विद्यार्थियों के लिए उपलब्ध रहें ताकि विद्यार्थी आपके साथ कभी भी चर्चा कर सके, आप उसकी निगरानी कर सकिए और आप उस निगरानी को इस भाव से मत कीजिए कि वह शरारत कर रहा है या उसे दंड और पुरस्कार देना है। निगरानी इस भाव से कि यदि कभी उसे किसी तरह की सहायता की ज़रूरत हो तो आप अनकंडीशनल सपोर्ट के लिए वहाँ पर उपस्थित रहें। प्रायः बहुवर्गीय शिक्षण ऐसे क्षेत्र में होता है जो सुदूर हैं, जहाँ हाशिए के समाज से विद्यार्थी आ रहे हैं। इस स्थिति में आपको अपनी कक्षा को जेंडर संवेदनशील बनाने की ज़रूरत है, परिवार और समुदाय के प्रति सकारात्मक अभिवृत्ति रखने की ज़रूरत है, उनकी क्षेत्रीय भाषा, बोली और अन्य प्रतीकों का सम्मान करने की आवश्यकता है। बहुवर्गीय कक्षा शिक्षण में आकलन एक महत्वपूर्ण पक्ष होता है। ऐसी कक्षाओं में दक्षता आधारित आकलन करने का प्रयास करना चाहिए। आकलन प्रपत्रों का प्रयोग करें, शिक्षण के पूर्व आकलन प्रपत्र दें ताकि आप उनका पूर्व ज्ञान जान सकें। विभिन्न प्रकार के प्रदर्शनों का अवलोकन करें, उसे अंकित करें, जाँच सूची बनाएँ। इस तरीके से आकलन द्वारा आप तय करें कि अलग-अलग समूह अपने लिए निर्धारित अधिगम मार्ग पर कितना आगे बढ़ रहे हैं और कैसे बढ़ रहे हैं। एक महत्वपूर्ण बात यह है कि आप एक मननशील अध्यापक के रूप में जाँच करें कि आपके शिक्षण का कौन सा पक्ष सफल रहा और किन पक्षों को मजबूत करने की आवश्यकता है। बहुवर्गीय शिक्षण की मुख्य सीमा यह बताई जाती है कि उस कक्षा में एक शिक्षक है, लेकिन यदि आप अध्ययन सहायक सामग्रियों को नियोजित करेंगे तो एक शिक्षक भी एक से अधिक कक्षा को संलग्न रखने की दक्षता विकसित कर सकता है। इस अर्थ में बहुवर्गीय कक्षा में शिक्षण अधिगम सामग्री की भूमिका अद्वितीय ठहरती है।
बहुवर्गीय शिक्षण में कहाँ से सामग्री खोजें की समस्या का निर्धारण आप तीन तरीकों से कर सकते हैं। स्थानीय परिवेश में उपलब्ध संसाधन का ज्यों का त्यों उपयोग कर लें, जैसे बीज, पेड़ के पत्ते, समाचार आदि। इन सामग्रियों को संशोधित करें, जैसे शिक्षक कोलाज बनाकर लाएँ, मॉडल तैयार करें। इन सामग्रियों को तैयार करने का दायित्व विद्यार्थियों को सौंपें, जैसे उन्हें पोस्टर बनाने को कहें, भित्ति पत्रिका निकालने को कहें। आप देख सकते हैं कि यदि एक कक्षा में विद्यार्थी सामग्री को तैयार कर रहे हैं तो दूसरा समूह आप द्वारा तैयार की गई सामग्री से लाभान्वित हो सकता है और तीसरा समूह स्वतंत्र रूप से परिवेश संसाधनों को खोजने के कार्य में भी रत हो सकता है। सूचना प्रौद्योगिकी के इस युग में स्वयं आप इंटरनेट जैसे साधनों का प्रयोग करते हुए कक्षा के लिए क्रियाकलाप, कार्य प्रपत्र इत्यादि का निर्माण करें और विद्यार्थियों में भी यह आदत डालें, यदि सुविधा उपलब्ध है तो वे कंप्यूटर पे कुछ सर्च करें, टैबलेट का प्रयोग करें, इससे वह भी टेक्नोलॉजी फ्रेंडली एनवायरनमेंट में बड़े होंगे और उनको भी अधिगम अनुभव समृद्ध होगा। आपकी कक्षा में लिखित और मुद्रित सामग्री जैसे पाठ्य पुस्तक, अखबार, पत्रिकाएँ, शब्दकोश हों, विज्ञान विषय की किट हो, गणित की किट हो, ग्लोब, मानचित्र, समय रेखा इत्यादि हो। इसके अलावा चूँकि कई बार आप विद्यार्थियों को स्वयं संसाधन निर्माण के लिए कहेंगे, इसलिए उससे संबंधित सहायक सामग्री कैंची, टेप, गोंद, रिबन, रंग आदि भी उपलब्ध होना चाहिए। इन सारी सामग्रियों का प्रयोग करके कक्षा में एक संसाधन कोना बनाए जहाँ यह सामग्री उपस्थित हो और आवश्यकता अनुसार इसका प्रयोग कर सकें। कार्य प्रपत्र एक महत्वपूर्ण औजार होता है बहुवर्गीय शिक्षण में, जिसका उपयोग आप कर सकते हैं। आप बच्चों की विविधता, उनकी उपलब्धि स्तर को ध्यान में रखते हुए व्यक्तिगत कार्य के लिए प्रपत्र बनाएँ, सामूहिक कार्य के लिए प्रपत्र बनाएँ, कक्षा को निर्देश देने वाले प्रपत्र बनाएँ और यह सुस्पष्ट सुपरिभाषित हो, जिससे जब आप इन कार्य प्रपत्रों का वितरण करें तो उस समूह को आपसे अतिरिक्त संवाद की आवश्यकता ना पड़े और वहाँ से जो समय आपका निकलता है उसे आप प्रत्यक्ष शिक्षण में उसी समूह की किसी अन्य कक्षा के लिए प्रयुक्त कर सकें। बहुवर्गीय शिक्षण में आप स्थानीय संसाधन जैसे वनस्पति, खनिज, प्रकृति से प्राप्त वस्तुओं आदि का भी प्रयोग कर सकते हैं। समुदाय के लोग, उनका मौखिक इतिहास, स्थानीय भूगोल, देशज ज्ञान जैसे संसाधन भी आपकी कक्षा को प्रभावशाली बनाने में मदद करेंगे। तो साथियों, अब तक मैं आपसे यह चर्चा कर रहा था कि बहुवर्गीय शिक्षण में शिक्षण अधिगम सामग्री का प्रभावपूर्ण उपयोग आपको अपने समय को प्रभावपूर्ण तरीके से नियोजित करने में मदद करती है। आपके सम्मुख एक से अधिक उपलब्धि स्तर वाले कक्षा वाले विद्यार्थी हैं। इनके साथ भागीदार होने के लिए आप यदि अलग-अलग संसाधनों का प्रयोग करते हैं तो आप अपने एक समय एक कक्षा में भागीदारी की प्रकृति में नए नए प्रयोग करेंगे। आप एक समय पर एक कक्षा के साथ प्रत्यक्ष शिक्षण करेंगे, दूसरी कक्षा को स्वाध्याय का दायित्व सौंपें, तीसरे को कक्षा के बाहर के परिवेश में किसी परियोजना का। इस तरीके से एक साथ एक समय पर तीन कक्षा का संयोजन कर सकते हैं। आपके लिए एक अच्छा अवसर है। आप एक मननशील अध्यापक के रूप में बहुवर्गीय शिक्षण को एक अवसर माने। यह यांत्रिक प्रयत्न मात्र नहीं है, इसके अभ्यास से मननशील, सचेत और तदनुबंध से युक्त शिक्षक के रूप में आप विकसित हों और आप अपने विद्यार्थियों को गुणवत्तापूर्ण शैक्षिक अनुभव प्रदान करने के लिए प्रतिबद्ध हों। उम्मीद करता हूँ कि यह चर्चा आपके लिए कारगर सिद्ध होगी। धन्यवाद।